हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। चलिए ये हम Redundancy पार्ट फाइव में HSRP tracking के बारे में जानते हैं। ट्रैकिंग HSRP की एक ऐसी फीचर है जिसमें हम अगर हम हमने इंटरनेट से हमने दो कनेक्शंस दे रखे हैं इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर से, एक एक I S P one से और दूसरा I S P to से, तो हम क्या कर सकते हैं कि अगर हम चाहें कि हमारा अगर एक लिंक ब्रेक हो जाए और उस केस में हम दूसरे लिंक को यूज़ कर सके तो हम ट्रैकिंग को एनेबल कर सकते हैं। तो इसको थोड़ा और डिटेल में समझते हैं। देखिए अभी हमने लास्ट वीडियोस में क्या किया था कि हमने एक राउटर को प्रेफर्ड राउटर बनाया था, जो हमारे केस में राउटर बी था वो हमारा प्रेफर्ड राउटर था कि अगर राउटर ए और राउटर बी दोनों के दोनों हमारे network में हैं तो जो हमारे network के सिस्टम्स हैं वो राउटर बी से इंटरनेट से या दूसरे network से कनेक्ट हों और वो इस राउटर को as a active router use करें, और राउटर ए जो है हमारा वो तभी यूज़ हो जब हमारा राउटर बी अनअवेलेबल अनअवेलेबल हो। इसके लिए हमने क्या किया था, इसके लिए हमने प्रिएम्पशन एंड प्रायोरिटी सेट की थी। प्रायोरिटी हमारी हेल्प करती है कि कैसे हम अगर हमारा राउटर है जिसकी हायर प्रायोरिटी होती है उसको मोर प्रेफरेंस मिलती है, वो एक्टिव राउटर बनता है। लेकिन इन, अगर ऐसा हो जाए कि हमारा जो राउटर है वो किसी कारण से डाउन हो जाए और अगर दूसरा राउटर जो जैसे कि इस केस में राउटर ए था, आप चेक कर सकते हैं लास्ट वीडियोस में कि हमने इसको कैसे कॉन्फ़िगर किया था कि राउटर ए था जो हमारा, जो बैकअप राउट की तरह, राउटर की तरह वर्क कर रहा था, अगर वो एक बार एक्टिव राउटर बन जाए तो दोबारा से वो तब तक इलेक्शन नहीं होता जब तक कि एक्टिव राउटर डाउन ना हो जाए। तो इस केस में अगर प्रायोरिटी बेशक हमारे राउटर बी की हायर है, लेकिन इसमें प्रिएम्पशन जब तक हम एनेबल नहीं करेंगे तब तक हमारा राउटर बी network में दोबारा आने के बाद भी एक्टिव राउटर नहीं बनेगा। तो प्रिएम्पशन एक बड़ी अच्छी फीचर है जिससे हम अपने network में ये डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा राउटर हमारा एक्टिव राउटर की तरह एक्ट करेगा, चाहे वो डाउन होके दोबारा से network में क्यों ना आए। अब इस केस में ऐसा हो सकता है कि देखिए हमारा राउटर ए और राउटर बी तो दोनों वर्क कर रहे हैं और ये अच्छे से वर्क कर रहे हैं, लेकिन क्या होता है कि जो हमारा ये राउटर बी के साथ इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर से जो मेरा लिंक जुड़ा हुआ है वो किसी कारण से ब्रेक हो जाता है, और अगर वो मेरा लिंक ब्रेक हो जाएगा तो बेशक से मेरा राउटर तो वर्क कर रहा है, लेकिन देखिए फिर भी मेरे सिस्टम में कोई Redundancy नहीं रहेगी, क्योंकि ये जो पीसीज हैं ये इस इंटरनेट से कनेक्ट नहीं हो पाएंगे क्योंकि ये लिंक डाउन है, जबकि हमारा दूसरा लिंक अवेलेबल रहते हुए भी हम उसको एक्टिव नहीं कर पाएंगे। तो इस केस में हमारी जो हेल्प करता है उसको कहते हैं ट्रैकिंग। ट्रैकिंग जो फीचर है HSRP की वो ये ट्रैक करती रहती है कि जैसे ही एक लिंक, कोई पर्टिकुलर लिंक जो हम बोलेंगे वो डाउन हो जाए और वो डाउन होने के बाद हमारा जो राउटर बी है वो स्टैंड बाय राउटर की तरह वर्क करने लग जाए और हमारा राउटर ए जो है वो एक्टिव राउटर बन जाए फॉर द टाइम बीइंग और हमारा जो ट्रैफिक है वो इंटरनेट से कनेक्ट हो सके। लेकिन जैसे ही ये लिंक दोबारा से अप हो जाए, मान लीजिए इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर के network में किसी तरीके से की प्रॉब्लम हो गई या ये केबल हमारी वर्क नहीं कर रही है, यानी कि ये लिंक डाउन है, तो जैसे ही ये दोबारा अप हो तो हमें फिर भी कुछ ना करना पड़े और ये राउटर ऑटोमेटिकली एक्टिव राउटर की तरह वर्क करने लग जाए। तो इस वीडियो में हम इसको समझते हैं कि ये कैसे परफॉर्म हो पाएगा, कि ट्रैकिंग कैसे एनेबल करते हैं। तो इस काम को करने के लिए पहले तो दोनों राउटर्स में मुझे प्रिएम्पशन एनेबल करनी पड़ेगी। प्रिएम्पशन होने से ही वो एक्टिव एक्टिव की स्थिति में दूसरा राउटर वर्क करेगा। तो चलिए पहले राउटर वन में चलते हैं और यहाँ पे कमांड लगाते हैं शो स्टैंड बाई। आप देखिए यहाँ पे प्रिएम्पशन डिसेबल्ड है और हमारा जो प्रायोरिटी वैल्यू है वो आपको दिखा रहा है एक्टिव राउटर ये वाला है और उसकी भी प्रायोरिटी वैल्यू हंड्रेड ही है, उसको हम बढ़ा देंगे ताकि वो दोबारा से आने के बाद network में प्रिएम्पशन एनेबल कर सके। और देखिए इसकी प्रायोरिटी भी हंड्रेड ही है, तो इसकी हंड्रेड ही रहने देंगे। इसमें सिर्फ हम प्रिएम्पशन एनेबल करेंगे तो कॉन्फ़िगरेशन मोड में जाते हैं और कॉन्फ़िगरेशन मोड में जाने के बाद हम इंटरफेस वीलैन, जो हमारे केस में वीलैन 50 है, उसमें जाएंगे और यहाँ पे हम एक कमांड लगाएंगे और कमांड है stand by H S H S R P group का नंबर जो हमारे केस में एट है और उसके बाद प्रिएम्प्ट। तो प्रिएम्प्ट करने से क्या होगा कि इसमें प्रिएम्पशन एनेबल हो गई है, तो इसमें ये काम हमारा पूरा हो गया है। और आप देखेंगे कि राउटर हम बी के ऊपर चलते हैं और उस पर हमें क्या कॉन्फ़िगरेशंस करनी है ये भी चेक कर लेते हैं। तो इसमें भी एनेबल मोड में जाके शो स्टैंड बाई कर, करते हैं हम। तो आप देखिए यहाँ पे ये राउटर हमारा एक्टिव राउटर है और यहाँ पे भी प्रिएम्पशन डिसेबल्ड है और इसकी प्रिएम्पशन हम एनेबल करते हैं कॉन्फ़िगरेशन मोड में जाके। उसके बाद इंटरफेस वीलैन और 50 में जाके यहाँ पे हम दो कमांड सेट करते हैं जिससे कि हमारी प्रिएम्पशन एनेबल हो सके, प्लस इसकी प्रायोरिटी हायर सेट रहे ताकि इन केस राउटर ए अगर एक्टिव भी है उस समय पे तो ये राउटर अगर network में दोबारा आता है वापस तो ये प्रिएम्पशन के कारण और प्रायोरिटीज की हायर होगी तो ये एक्टिव राउटर बन जाएगा। तो यहाँ पे दो कमांड्स हम लगाते हैं, stand by, stand by group का नंबर, उसके बाद प्रायोरिटी वैल्यू आप कुछ भी रख सकते हैं, हायर को प्रेफरेंस मिलेगी, यानी कि इस केस में हमने 50 रख दी और इसमें भी हमने स्टैंड बाय प्रिएम्पशन एनेबल कर दिए। तो ये कमांड दोनों लगाने के बाद अब किसी भी केस में अगर राउटर ए हमारा एनेबल हो जाता है, प्रिएम्पशन उसमें वर्क करेगी और वो हमारा एक्टिव राउटर बन जाएगा। लेकिन जैसे ही ये राउटर network में आएगा वापस तो ये दोबारा से एक्टिव राउटर बन जाएगा। इसको और अच्छे से देखने के लिए हमारा लास्ट वीडियो देखिए, जिसमें हमने प्रायोरिटी एंड प्रिएम्पशन को सेट किया था। तो ये हमने बेस तैयार कर दिया। इसके बाद जो ये इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है, तो मेरे पास ऐसे दो लिंक्स नहीं है जो मैं कनेक्ट करूं, तो मैं यहाँ पे लूप बैक इंटरफेस यूज़ करता हूँ राउटर बी में, और इस लूप बैक इंटरफेस को वर्क करवाऊंगा। इसको हम डाउन करवा के देखेंगे कि लिंक डाउन होने से फिर ट्रैकिंग कैसे वर्क करेगी। तो देखिए, इसके लिए मेरे को एक कमांड यहाँ पे एनेबल करनी पड़ेगी। एक तो मेरे को इंटरफेस मोड में जाना है, मान लीजिए लूप बैक, और उसमें उसको एनेबल कर देना है मुझे नो शटडाउन कमांड लगा के या कोई भी आईपी एड्रेस लगा के। मान लीजिए वो आईपी एड्रेस हम लगा रहे हैं 200.200.200.200 और इसका मास्क लगा देते हैं, मान लीजिए डिफ़ॉल्ट मास्क ले लेते हैं, और फिर अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए नो शटडाउन। ऐसे loop back interfaces already no shutdown mode में ही होते हैं, यानी कि अप होते हैं। अब हम इसके बाद एक कमांड हमें यहाँ पे लगानी पड़ेगी और वो कमांड है इंटरफेस VLAN मोड की। ये ट्रैकिंग के लिए लगा रहे हैं हम, तो VLAN और VLAN का नंबर मान लीजिए 50, तो हम इंटरफेस VLAN में चले गए और यहाँ पे हमें एक कमांड जो इस वीडियो की खास है वो लगानी है, वो है स्टैंड बाई 8 और उसके बाद ट्रैक। अब यहाँ पे आप इंटरफेस दे सकते हैं, मान लीजिए मैं इंटरफेस यूज़ करता हूँ लूप बैक इंटरफेस और 1 लूप बैक इंटरफेस का नंबर। तो इसके लगाने के बाद एक और हमें वैल्यू लगानी पड़ेगी कि इसकी वैल्यू डिक्रीमेंट। एक्चुअली मैं इसको थोड़ा सा और समझिए कि ये वर्क कैसे करता है। मान लीजिए इसकी जो हमने प्रायोरिटी वैल्यू सेट कर रखी है वो 100 है और इसकी प्रायोरिटी वैल्यू जो हमने सेट कर रखी है वो 150 है। तो जिसकी प्रायोरिटी वैल्यू, अब दोनों में प्रीएम्पशन एनेबल्ड है, तो जिसकी प्रायोरिटी वैल्यू हायर होगी उसको प्रेफरेंस मिलेगी, और जब तक ये डाउन नहीं होगा तब तक ये एक्टिव नहीं हो सकता, क्योंकि प्रायोरिटी वैल्यू इसकी हाई है। लेकिन अगर ये वापस network में आएगा तो प्रीएम्पशन होने के कारण ये एक्टिव तो बन जाएगा, लेकिन इस केस में ये राउटर डाउन नहीं हो रहा है, केवल इसका इंटरफेस डाउन हो रहा है। तो ट्रैकिंग कैसे वर्क करती है कि जैसे भी एक पर्टिकुलर इंटरफेस डाउन होता है तो ये क्या करता है कि जो आपकी प्रायोरिटी वैल्यू उसको डिक्रीज कर देता है, और उतनी डिक्रीज कर देता है जितनी वैल्यू अब यहाँ पे आप लगाएंगे। यानी कि मान लीजिए मैं इसकी वैल्यू 60 कर देता हूँ तो ये इसकी वैल्यू 60 डिक्रीमेंट कर देगा, यानी कि 150 माइनस सिक्सटी, एक लिंक डाउन होने से उसकी प्रायोरिटी वैल्यू को 60 डाउन कर देगा, यानी कि उसकी वैल्यू जो है वो 90 रह जाएगी। तो वो राउटर बेशक अप भी होगा, लेकिन उसकी जो वैल्यू है वो 90 रहने के कारण दूसरा राउटर जिसमें प्रीएम्पशन एनेबल्ड है और उसकी प्रायोरिटी वैल्यू 100 है वो फॉर द टाइम बीइंग एक्टिव राउटर एक्ट करने लग जाएगा। इतना लगाने के बाद हम इसको एंटर करते हैं और दोबारा से इंटरफेस मोड में जाके लूप बैक में इसको चेक करते हैं कि ये कैसे वर्क करेगा। तो आप देखिए, ये राउटर दोनों राउटर्स के हैं। तो यहाँ पे हम शट डाउन कमांड लगाते हैं जिससे कि ये loop back interface shut down हो जाता है। देखिए आप कि ये इंटरफेस डाउन हो गया है, ये स्पीक स्टेट्स में आ गया उसके बाद, और इसकी जो अब यहाँ पे कमांड लगा के देखते हैं और देखिए जो हमारा दूसरा नीचे राउटर है यानी कि राउटर ए, वो एज अ एक्टिव राउटर बन गया है। तो ये हुआ कैसे? तो यहाँ पे स्टैंड बाई कमांड लगाते हैं इस मोड में देखने के लिए, do show standby. तो आप देखिए देखिए यहाँ पे tracking interface loop back one and state down, इस वजह से इसका जो डिक्रीमेंट हुआ 60 हुआ और जो इसकी वैल्यू थी देखिए आप प्रायोरिटी 9 हो गई है जो कि कॉन्फ़िगर्ड थी 150 minus sixty is equal to ninety। और अभी जो एक्टिव राउटर की तरह एक्ट कर रहा है वो हमारा राउटर ए यानी कि जिसकी प्रायोरिटी वैल्यू 100 है, लेकिन जो 90 से इस समय ज़्यादा है। और देखिए जैसे ही लूप बैक इंटरफेस अप आए होगा, नो शट डाउन कमांड लगाते हैं तो देखिए दोबारा से इलेक्शन प्रोसेस चलेगा और देखिए ये दोबारा से आपका जो इंटरफेस है, ये जो राउटर है ये एक्टिव बन जाएगा और दूसरा राउटर हमारा स्टैंड बाई। एक बार दोबारा से कमांड रन करवा के देखते हैं, शो स्टैंड बाई। तो देखिए अब यहाँ पे प्रायोरिटी इसकी 150 हो गई है। तो इस वीडियो में हमने देखा कि कैसे हमारे ट्रैकिंग वर्क करती है और ट्रैकिंग करने से हम एक पर्टिकुलर इंटरफेस के अकॉर्डिंग प्रायोरिटी वैल्यू राउटर्स में डाउन कर सकते हैं, जिससे हम हमारे network में अगर दो मल्टी होमिंग हमने कर रखी है, दो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर से कनेक्शन ले सकते हैं, तो हम एक पर्टिकुलर लिंक के डाउन होने पे भी Redundancy प्रोवाइड कर सकते हैं और प्रेफरेंसेस को सेट कर सकते हैं कि कौन से किस राउटर से हमारा डेटा network तक पहुंचे। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.